For more Bollywood gossip, hit the bell icon and never miss an update from Bollywood Spy. Bollywood filmیں हमारे देश में तो दोस्तों धुआदार कमाई करती ही हैं। साथ में इन दिनों चाइना में भी Bollywood फिल्मों का खूब क्रेज है। ऐसे में चलिए जान लेते हैं कि किन Bollywood फिल्मों ने चाइना में धुआदार कमाई की है। आमिर खान की फिल्म दंगल ने चाइना में भी धाकर बिजनस करते हुए चौदा सो करोड की कमाई की थी। जाहरा वसीम और आमिर खान स्टारर सीक्रेट सूपरस्टार भी चाइनीज बॉक्स ओफिस पर सूपर स्टार सावित हुई और इस फिल्म ने 810 करोड का बंपर कलेक्शन किया। बी टाउन के भाईजान सल्मान कान की फिल्म बजरंगी भाईजान ने चाइनीज बॉक्स ओफिस पर 326 करोड की कमाई की थी। अगर इर्फान खान की फिल्म हिंदी मीडियम की बात की जाए तो ये फिल्म भी चाइनीज बॉक्स आफिस पर धुआदार साबित हुई थी इस फिल्म ने चाइना में 223.46 करोड की कमाई की थी राजकुमार हिरानी के निर्देशन में बनी आमिर खान और अनुष्का शर्मा स्टारर पीके ने चाइनीज बॉक्स आफिस पर 129 करोड की कमाई की थी तो दोस्तों, आपने इन पांचों में से कौनसी कौनसी फिल्में करी हैं उन्जॉई? इन पांचों फिल्मों में से आपकी है कौनसी फेवरेट हमें जरूर लिख भीजें नीचे कॉमेंट सेक्शन में